नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। इस वक्त चुनावी माहौल है और लगातार जनसभाओं को संबोधित करने का काम जो है पक्ष और विपक्ष के नेताओं द्वारा किया जा रहा है और इसीलिए अगर आप देखेंगे तो बयानबाजियों का दौर भी देखने के लिए मिल रहा है। और ऐसे में अब Rahul Gandhi का एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसको लेकर लोग चर्चा करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल इस वीडियो क्लिप में Rahul Gandhi जो है प्रधानमंत्री Narendra Modi के ऊपर पहले झूठ फैलाया, क्योंकि उन्होंने chhattisgarh में जो है वो लगातार वो नजर आ रही हैं और इस दौरान Rahul Gandhi जो है काफी बयानबाजियां कर रहे थे। बयानबाजी करते करते Rahul Gandhi जो है वो जो है उनकी आप कह सकते हैं जुबान फिसल गई। chhattisgarh में पहले उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर पंद्रह लाख वाले बयान को लेकर झूठ फैलाया। इसके बाद जो है उन्होंने भूपेश बघेल को लेकर भी चीजें कह दी और उन्हें यह समझ नहीं आया कि क्या कहेंगे, जिसके बाद भूपेश बघेल यानी chhattisgarh के मुख्यमंत्री का रिएक्शन देखने लायक था। Rahul Gandhi ने यह कर दिया कि BJP के जो मुख्यमंत्री है, जो ऐसा जो है स्टेट के भी मुख्यमंत्री है, वो भी जो है गरीबों का, फार्मरों का यानी किसानों का मदद करने के बजाय वो भी जो है इस वक्त अदानी की मदद कर रहे हैं, क्योंकि वो अदानी का मुद्दा लगातार उठा रहे थे और इसी बीच जो है उन्होंने चीजें कह दी और ये बात भी उनके मुंह से ही निकली कि ये बातें कह रहे थे, वो चीजें कह रहे थे और उसके बाद कहते कहते उन्होंने आखिर में कह दिया कि यहाँ के भी मुख्यमंत्री जो है वो भी अदानी की मदद करते हैं, उन्हें गरीब जो लोग हैं वो नहीं दिखाई देते, किसान नहीं दिखाई देते और इस वजह से जो है वो इस तरीके से बयानबाजी करते हुए नजर आए।
Modi जी किसानों से कहते हैं नहीं मैं तो आपके लिए फायदा फायदा करना चाहता हूं, मैं किसान बिल लाया हूं। सोचते हैं किसान को कोई समझ नहीं है। आप किसानों के जेब में से पैसा छीनने के लिए कानून लाए थे, आप अदानी जी को पैसा देने के लिए कानून लाए थे और आप 24 घंटा अदानी जी की मदद करते रहते हो। और यहां पे आपके जो चीफ मिनिस्टर हैं वो भी अदानी जी जैसे लोगों के लिए ही काम करते हैं। और यहां पे आपके जो चीफ मिनिस्टर हैं वो भी अदानी जी जैसे लोगों के लिए ही काम करते हैं। हम किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, छोटे व्यापारियों के लिए, युवाओं के लिए काम करते हैं। ये फर्क है।
तो साफ तौर पर अगर आप देखेंगे तो Rahul Gandhi जो है उन्होंने अपने ही पार्टी की, अपने ही नेताओं की पोल खोल दी है। Rahul Gandhi जो है अपने ही नेताओं के बारे में बोलते हुए नजर आए। भूपेश बघेल का रिएक्शन इस वक्त देखने लायक था और इसे लेकर अब सोशल मीडिया पर लगातार चर्चा हो रही है। सोशल मीडिया पर लोग Rahul Gandhi को लेकर बयानबाजियां कर रही हैं, तंज कस रही हैं और कह रही हैं कि Rahul Gandhi को यही नहीं पता होता है कि आखिर उन्हें क्या कहना चाहिए और क्या नहीं कहना चाहिए। कुछ लोगों का रिएक्शन जो है वो भूपेश बघेल के रिएक्शन पर भी गया और लोग लगातार सोशल मीडिया पर इस वीडियो का सर्कुलेट करके Rahul Gandhi के खिलाफ तरह तरह की बयानबाजियां देते हुए नजर आ रही हैं। तो साफ तौर पर Rahul Gandhi की मुश्किलें तो बढ़ गई हैं। Rahul Gandhi की अगर बात करेंगे तो Rahul Gandhi इस वक्त अब लोगों के निशाने पर है। लोगों का क्या कहना है जरा ये भी सुनिए। लोग कह रही हैं कि भूपेश बघेल जी का चेहरा देखकर भी लग रहा है कि किसको अपना प्रचार करने के लिए इस उल्लू को अपना प्रचार करने के लिए बुला दिया, ये तो मेरी ही पोल खोल रहा है, सच में एक अकेला बंदा काफी है कांग्रेस को हराने के लिए। तो अब देखिए किस तरीके से जब ये वीडियो जो है सर्कुलेट हो रही है तो चीजें कही जा रही है। यही नहीं, एक और व्यक्ति ने लिखा, भूपेश बघेल पर क्या आरोप लगा रही है Rahul Gandhi, chhattisgarh में Rahul Gandhi जी भाजपा के राज्य के मुख्यमंत्री भी किसानों और गरीबों की मदद करने के बजाय अदानी की मदद कर रही है। तो ये बात जो है उनके द्वारा कहा जा रहा है कि राज्य के मुख्यमंत्री भी किसानों और गरीबों की मदद करने के बजाय अडानी की मदद कर रही है। इसी तरीके से तरह तरह के, जैसा कि हमने आपको कहा कि रिएक्शंस देखने के लिए मिल रही है और लोग कह रहे हैं क्या Rahul Gandhi को हुआ क्या है, क्या वो भूल जाते हैं अचानक से। कुछ लोगों ने तो भूपेश बघेल की जो रिएक्शन की तस्वीरें भी लगाकर उस पर मीम बनाना शुरू कर दिया। कुछ लोग कह रहे हैं कि BJP जो है Rahul Gandhi पर पूरी तरीके से भरोसा कर सकती है क्योंकि Rahul Gandhi BJP वालों को डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। कुछ लोगों ने कहा कि कांग्रेस जो है प्रोपागेंडा BJP के खिलाफ बनाना चाहती है, लेकिन BJP तो इन्हें देखते ही पॉपकॉर्न खाती हुई नजर आती है क्योंकि उन्हें कुछ करने का जरूरत ही नहीं है, उनका प्रचार तो खुद Rahul Gandhi ही कर देते हैं। वहीं पे एक और व्यक्ति ने कहा, यहाँ आपके यहाँ के मुख्यमंत्री तो भूपेश बघेल है, तो वो भी क्या अदानी को पैसा देते हैं। एक और व्यक्ति ने लिखा है कि किस तरीके से Rahul Gandhi अपने ही नेताओं पर आरोप लगा रहे हैं, Rahul Gandhi को आखिर हुआ क्या है। बता दें आपको, Rahul Gandhi इस दौरान बयान देते नजर आए, किसानों की बात करते नजर आए। इस दौरान उनका यह भी कहना था कि किसान जो है चीजें करते हैं, किसानों के लिए हम करने वाले हैं। उन्होंने कहा कि हम जो है किसानों के बारे में देखते हैं, किसानों के लिए हम सोच रहे हैं, हम BJP की तरह नहीं है। इस दौरान उन्होंने ये भी कह दिया था कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पंद्रह लाख रुपए सबको देने का वादा किया था, लेकिन पंद्रह लाख रुपए उन्होंने दिए नहीं, जिसकी पोल जो है अब खुल गई है। Rahul Gandhi का ये जो बयान था इसकी भी पोल खुलती हुई नजर आई, जहां पर उन्होंने कहा था प्रधानमंत्री ने पंद्रह लाख देने की बात की कि प्रधानमंत्री ने कभी भी कहा ही नहीं था कि पंद्रह लाख रुपए हर व्यक्ति के खाते में जाएगा। प्रधानमंत्री का वीडियो दो हज़ार तेरह का है और उस वक्त काफी पुराना वीडियो है और उस वक्त उनका यही कहना था कि जो चोर हैं, जो पैसे लेकर चले गए हैं, अगर उन सभी का काला धन जो है वापस ले लिया जाए तो हर गरीब व्यक्ति जिसका इस पैसे पर हक बनता है उनके अकाउंट में पंद्रह से बीस लाख रुपए होंगे। लेकिन कांग्रेस द्वारा इसे तोड़ मरोड़ के अलग तरीके से पेश किया गया, इसे अलग आप कहिए कि सिचुएशनल बनाकर इसे दिखाया गया कि प्रधानमंत्री Narendra Modi पंद्रह से बीस लाख रुपए देने की बात कर रहे हैं। तो साफ तौर पर Rahul Gandhi जो हैं वो बुरी तरीके से बेनकाब हो रही हैं और सबसे बड़ी बात है कि अपनी ही सरकार की पोल खोलने में Rahul Gandhi का बड़ा योगदान देखने के लिए मिल रहा है। अपनी ही अगर आप कहेंगे कि सरकार की पोल जो है Rahul Gandhi खोलते हुए नजर आ रहे हैं। Rahul Gandhi जो है अपने ही सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, अपने ही सरकार के अगर आप कहेंगे जो है उनके खिलाफ बयानबाजी इनकी देखने के लिए मिल रही है। और Rahul Gandhi जो है इस तरीके से कई बार ऐसा होता है कि उनकी जुबान फिसल जाती है या फिर जानबूझकर जो है ऐसा बयान दे देते हैं, क्योंकि उसके बाद जो है मुद्दे की नहीं बल्कि Rahul Gandhi के बयान की चर्चा होने लगती है कि Rahul Gandhi ने ऐसा बयान दे दिया, Rahul Gandhi ने ऐसा बयान क्यों दे दिया, ये सारी बातें जो है सोशल मीडिया पर चलने लगती है। और इस वक्त चुनावी माहौल है और इस वक्त अगर आप कहेंगे तो लगातार जो है रिएक्शन एक्शन सारी चीजें देखने के लिए मिल ही रही है। तो तरह तरह की बातें, तरह तरह के रिएक्शन लगातार देखने के लिए मिल रहे हैं। और इसी बीच Rahul Gandhi का बयान जो है वो सोच में डालने वाला है कि Rahul Gandhi आखिर इस तरीके से चुनाव के वक्त में इतना बड़ा रिस्क कैसे ले सकते हैं, जहां पर इस तरीके से आधी अधूरी बयानबाजी कर रही हैं, आधी अधूरी चीजें कह रही हैं और ये बातें जो है निकलकर सामने आ रही है। तो साफ तौर पर Rahul Gandhi जो है अपनी पार्टी की ही मुश्किलें बढ़ा रही हैं और अपनी चीजें जो है खराब करती हुई, अपनी पार्टी की चीजें जो है खराब करते हुए नजर आ रही हैं, जिसे लेकर लोग भी अब उन पर तंज कस रही हैं और कह रहे हैं कि Rahul Gandhi को आखिर हुआ क्या है। Rahul Gandhi चुनाव के माहौल में भी, चुनावी जनसभाओं में भी आखिर इस तरीके की बयानबाजियां क्यों कर रही हैं, सरेआम झूठ क्यों फैला रही हैं, लोगों को आखिर क्यों बरगला रही हैं, भूपेश बघेल की मुश्किलें आखिर क्यों बढ़ा रहे हैं। तो ऐसे में सब सोशल मीडिया पर Rahul Gandhi के जो है वीडियो देखने के लिए मिली है और उनके इस बयान के बाद उनकी काफी ज्यादा फजीहत जो है उड़ाते हुए लोग नजर आए हैं। मीम बना रही है प्रॉपर, अब मीम बनाकर उसे सर्कुलेट किया जा रहा है और Rahul Gandhi के लिए तरह तरह के रिएक्शंस देखने के लिए मिल रहे हैं। Rahul Gandhi पे तरह तरह की बातें कही जा रही है और लोग कह रहे हैं कि Rahul Gandhi जो है अपनी पार्टी को एक अकेला व्यक्ति पूरी कांग्रेस को हराने और डुबोने के लिए जो है काफी है और इस तरीके से लोगों के रिएक्शंस लगातार देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये सारी बातें हैं जो इस वक्त चल रही है सोशल मीडिया पर। बता दें आपको अगले महीने जो है अलग अलग राज्यों के विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसे लेकर BJP, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस समेत कई और विपक्षी पार्टियां हैं जो सक्रिय हैं और सक्रियता से जो है काम कर रही हैं और ये बातें जो है सक्रियता से जो है काम करते हुए नजर आ रही है। बयानबाजियों का दौर देखने के लिए मिल रहा है, एक दूसरे से बेहतर एक दूसरे को बता रही है। Modi पर भी झूठ फैलाने के बाद अब Rahul Gandhi अपने ही सरकार की, अपने ही मुख्य राज्य के मुख्यमंत्री की अदानी के मामले को लेकर पोल खोलते हुए नजर आ रही हैं। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़ा विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है और इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।